gobi aloo matar ki sabzi तो आप कई बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप इसे मेरे तरीके से बनाकर देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और इसे आज हम बहुत ही आसान, एकदम घर के सिंपल मसालों से बनाएंगे, लेकिन स्वाद ऐसा कि खाने वाले तो बस खाते रह जाएंगे। तो फ्रेंड्स, video को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना देरी किए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो ये बहुत बहुत tasty aloo gobi matar ki sabzi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ के जी ये gobi ली है, जिसे कि काट कर अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। और इसके जो पीसेस है ना, उसे मैंने बड़ा ही रखा है। आप चाहे तो थोड़े छोटे साइज में भी इसे कट कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा छोटा बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो पकने के बाद gobi एकदम गल सी जाएगी। और इसकी जो डंठल है, इसमें मैंने ऐसे कट्स लगा दिए हैं ताकि ये भी अच्छे से पक जाए। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे ये चार मीडियम साइज़ के आलू ली है, जिसे कि छील कर ऐसे दो पीसेस में कट किए हैं। आप चाहे तो अपने पसंद के अनुसार इसके पीसेस को छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन gobi के पीसेस को हमने बड़ा रखा है तो आलू के साइज़ को भी हम बड़ा ही रखेंगे ताकि सब्जी देखने में एकदम हलवाइयों वाला लगे। अब सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करके इसमें हम ज़रूरत के अनुसार तेल डालेंगे। मैंने इसमें करीब एक चौथाई कप तेल डाला है। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाए, सबसे पहले इसमें हम आलू को डालकर फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए इसे करीब हम तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे, या फिर जब तक कि आलू के ऊपर एक बढ़िया सा गोल्डन कलर ना आ जाए। तो देखिए आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। आलू के ऊपर एक हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब ये पूरी तरह से रेडी है। इसे हम निकाल कर साइड में रखेंगे और ये जो गर्म तेल है इसे में हम gobi को भी डालकर फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए इसे हम तब तक भुनेंगे जब तक कि इसके ऊपर एक बढ़िया सा गोल्डन कलर ना आ जाए। और अगर आप इस सब्जी को एकदम Halwai style में बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप gobi को चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो लीजिए gobi को भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। देखिए इसके ऊपर एक बढ़िया सा कलर आ चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाला है। एक बढ़िया सा कलर के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर भी डालेंगे और बस आधा से एक मिनट के लिए इसे हम और भुनेंगे। देखिए फ्राई होने के बाद gobi के साइज़ को कितना श्रिंक हो चुका है। अगर आप इसे छोटे पीसेस में कट करेंगे तो ये एकदम गल सी जाएगी। तो अब ये gobi भी पूरी तरह से रेडी है। देखिए इसके ऊपर कितना बढ़िया कलर आया है। तो इसे भी निकाल कर हम साइड में रखेंगे। अब ये जो कढ़ाई में बचा हुआ तेल है इसे में हम आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। जैसे ही जीरा अच्छे से चटक जाए इसमें हम डालेंगे ये दो तेज़पत्ता, साथ ही इसमें हम डालेंगे ये दो सूखी हुई लाल मिर्च और बस इसे हम कुछ सेकंड के लिए भुनेंगे। अब यहाँ पे मैंने ये दो मीडियम साइज़ के प्याज को ऐसे स्लाइसेस में कट करके डाला है। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए इसे हम तब तक भुनेंगे जब तक कि इसका जो कलर है ना वो चेंज होकर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और जब तक कि इधर ये प्याज भुनेगा दूसरी तरफ हम सब्जी के लिए मसाला तैयार करेंगे।
तो इसके लिए एक बोल में मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। साथ ही तीखापन के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने पसंद के अनुसार थोड़ा सा कम या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। वैसे आगे इसमें हम हरी मिर्च भी यूज़ करेंगे। एक बढ़िया सा कलर के लिए मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाला है। अब इसमें हम डेढ़ छोटी चम्मच के करीब ये धनिया पाउडर डालेंगे। अब एक बड़ा चम्मच इसमें हम ये अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और बस ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर इन सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से मसालों को घोलकर डालने से एक तो मसाले जलते नहीं हैं, दूसरा सब्जी का जो कलर और टेस्ट है ना वो बहुत ही अच्छा आता है। तो लीजिए ये मसाले भी पूरी तरह से रेडी हो चुके हैं, इसे हम साइड में रखेंगे। और देखिए इधर प्याज भी अच्छे से भुन चुका है, इसके कलर को देखिए लाइट गोल्डन हो चुका है। तो अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे बारीक काट के डाला है। अब टमाटर को जल्दी गलाने के लिए इसी स्टेज पे इसमें हम नमक डाल देंगे। तो मैंने इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाला है और अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे ताकि टमाटर एकदम अच्छे से गल जाए और इसका जो कच्चापन है वो पूरी तरह से निकल जाए। तो देखिए टमाटर भी अच्छे से भुनकर सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे इसमें हम चार से पाँच हरी मिर्च को ऐसे बारीक काट के डालेंगे और टमाटर के साथ इसे भी बस एक से दो मिनट के लिए और भुनेंगे। तो लीजिए सभी चीज़ें बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं। तो अब ये जो हमने मसाले को घोल कर रखा था वो इसमें डालेंगे। कटोरी में थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को बढ़िया से घोल के मैंने इसमें डाल दिया है ताकि मसाला बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। अब मीडियम फ्लेम पर इन मसालों को लगभग तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे या फिर जब तक कि मसालों का जो कलर है ना वो पूरी तरह से चेंज ना हो जाए और तेल जो है मसालों में से अलग ना हो जाए। तो देखिए किनारों पे तेल दिखने लगा है, मसालों का कलर भी पूरी तरह से चेंज हो चुका है और एक भुने हुए मसालों की खुशबू भी आने लगी है, मतलब कि भी पूरी तरह से रेडी है। तो अब इसमें हम ये मटर के दाने डालेंगे। तो मैंने इसमें ये आधा कप मटर के दाने डाले हैं। आप अपने पसंद के अनुसार चाहे तो इसे थोड़ा सा ज़्यादा या फिर कम भी कर सकते हैं। और अगर आप इसमें मटर नहीं डालना चाहते, सिर्फ आलू गोभी की सब्जी बनाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे मटर को पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। तो लीजिए मटर को भी मसालों के साथ बस दो मिनट के लिए भून लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो आपको जैसी भी ग्रेवी चाहिए, थोड़ी सी पतली या फिर गाढ़ी, आप अपने पसंद के अनुसार इसमें पानी डाल सकते हैं। मैंने इसमें करीब ढाई कप पानी डाला है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेने के बाद इसमें एक उबाल आने तक का वेट करेंगे। देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो चुका है। तो ये जो हमने आलू और गोभी को फ्राई करके रखा था ना, वो इसमें डालेंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे। तो मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाला है। नमक का यूज़ हमने पहले भी किया है, तो नमक आप हिसाब से ही डालें। और अब इसे हम ढक कर मीडियम फ्लेम पर लगभग आठ से दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो इसे पकाते हुए मुझे यहाँ पे पूरे आठ मिनट हो चुके हैं। और देखिए सब्जी के कलर को कितना बढ़िया आया है। आलू को भी देखिए अच्छे से पककर सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच ये गरम मसाला डालेंगे। साथ ही इसमें हम आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच इसमें हम ये काली मिर्च पाउडर डालेंगे। एक बार मसालों के साथ अच्छे से मिला लेने के बाद फिर से इसे हम ढकेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे बस हम दो मिनट के लिए और पकाएंगे।
तो लीजिए, अब ये सब्ज़ी पूरी तरह से रेडी हो चुका है। देखिए कितना प्यारा कलर आया है। तेल भी सतह के ऊपर तैरने लगा है, मतलब कि ये पूरी तरह से रेडी है। अब लास्ट में थोड़ा सा इसमें हम ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ये अदरक को ऐसे लंबाई में कट करके डाला है। साथ ही यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्ची भी डाली है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप पूरी तरह से स्किप कर दें। और देखिए ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को एकदम परफेक्ट है। और गोभी को भी देखिए एकदम खड़ा खड़ा सा है, हमने इसे बिल्कुल भी गलाया नहीं है। अगर गोभी गल जाएगी तो फिर वो टेस्ट नहीं आ पाएगा। तो लीजिए, ये बहुत बहुत tasty aloo gobi matar ki sabzi पूरी तरह से सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी, पूरी, पराठे, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, सबके साथ ही ये बहुत ही tasty लगता है। तो एक बार आप इसे इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें, ताकि मेरी जितनी भी न्यू रेसिपीज़ आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।